हेलो प्यारे साथियों, आज का हमारा मुहावरा है आग लगने पर कुआं खोदना। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर आग लगने पर कुआं खोदना मुहावरे के अर्थ और इस मुहावरे के वाक्य प्रयोग के साथ साथ मुहावरे को पूरी तरह से समझ लेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आग लगने पर कुआं खोदना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे का अर्थ होता है विपत्ति आने पर उसका उपाय ढूंढना। दोस्तों, इस संसार में ऐसे लोग बहुत हैं जिनको जब तक किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती नहीं है तब तक वे उसके बारे में सोचते भी नहीं हैं, और जब उस काम को पूरी आवश्यकता होती है तब उसे करने के लिए जल्दबाजी करते हैं। इसे ही आग लगने पर कुआं खोदना कहते हैं, जिसका अर्थ होता है कि जब तक आग नहीं लगती तब तक आग बुझाने के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं। आग लगने पर ही उसे बुझाने के उपाय ढूंढते हैं, अर्थात विपत्ति आने पर उपाय ढूंढना। दोस्तों, आग लगने पर कुआं खोदना मुहावरे के वाक्य प्रयोग के बारे में भी जान लेते हैं। पहला वाक्य प्रयोग, राजेश ने पहले तो आग बुझाने के बारे में कुछ जाना ही नहीं और जब आग लग गई तो उसे बुझाने के लिए उपाय ढूंढने लगा। यह तो वही बात हो गई, आग लगने पर कुआं खोदना। दूसरा वाक्य प्रयोग, आजकल के बच्चे के जब तक पेपर नहीं आ जाते तब तक पढ़ते नहीं हैं और जब पेपर आ जाते हैं तब पढ़ना शुरू करते हैं। यह तो वही बात हो गई, आग लगने पर कुआं खोदना। तीसरा वाक्य प्रयोग, पहले तो टिड्डी को भगाने के बारे में सोचा ही नहीं था और जब गांव में टिड्डी आ गई तब सभी उसे भगाने के उपाय ढूंढने लगे। इसे ही कहते हैं आग लगने पर कुआं खोदना। चौथा वाक्य प्रयोग, भाई अभी से कुछ काम करना शुरू कर दे, आग लगने पर कुआं खोदने से कोई भी फायदा नहीं होगा। दोस्तों, इस तरह से आग लगने पर कुआं खोदना मुहावरे का वाक्य प्रयोग किया जाता है।
अगर आपको अन्य मुहावरों के बारे में भी इसी तरह से विस्तार से और अधिक जानना है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, ताकि हम जब भी वीडियो बनाएं तो आपके पास उस वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर पहुंच सके, क्योंकि आपको इस चैनल पर ऐसे बहुत से महत्वपूर्ण मुहावरे देखने को मिलते रहेंगे जो न केवल किताबी पन्नों में रहते हैं बल्कि विभिन्न तरह की विभिन्न परीक्षाओं के अंदर भी पूछे गए हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।